हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी का 27 फरवरी को मतलब कल आप सभी का पेपर है, जिसमें गणित के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराएंगे। देखिए, 2024 के लिए एक प्रकार का ये वायरल पेपर है, तो इस पेपर का आप लोग संपूर्ण हल जरूर देखें। तो आप सभी को इस पेपर का हल कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, ठीक है। देखिए, पेपर का जो सेट है EQ है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको अनुक्रमांक लिखना रहता है और यहाँ पे अपना नाम लिखना रहता है। देखिए, इसमें समय जो आपको कल मिलेगा, समय रहता है तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और पूर्णांक जो रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहता है। यहाँ पे नोट लिखा है कि प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित किया जाता है, यानी पंद्रह मिनट तक आप क्या करेंगे, इस प्रश्न पत्र को पढ़ेंगे। और यहाँ पे कुछ इसके सामान्य निर्देश दिए गए हैं। इस सामान्य निर्देश के बारे में आप सभी जानते होंगे, लेकिन इसमें से जो इम्पोर्टेंट निर्देश उसको आपको बता देते हैं। जैसे तीसरा नंबर का निर्देश क्या है कि खंड अ में बीस अंक का बीस बहुविकल्पीय प्रश्न रहेगा, जिसका उत्तर आपको ओ एम आर सीट पर देना रहेगा। इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा। यदि ओ एम आर सीट एक बार उत्तर आप भर देते हैं तो उस पर हम मतलब आप लोग को काटना नहीं है, न उस पर इरेजर का प्रयोग न वाइटनर का, इन सब का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। इसलिए ओ एम आर सीट जो होगा उसे बहुत ज़्यादा ध्यान से भरिएगा, ठीक है। इसमें खंड ब होगा, इसके आगे जो पचास अंक का वर्णात्मक प्रश्न रहेगा, इस चीज़ को भी ध्यान देना है। और टोटल कितने प्रश्न रहेंगे, टोटल पाँच ही प्रश्न रहेंगे, ठीक है। यहाँ पे टोटल पाँच प्रश्न रहेंगे। और यहाँ पे अगला है कि प्रत्येक प्रश्न के प्रारंभ में स्पष्टता लिख दिया गया है कि उसके कितने खंड आपको करने हैं। तो जब भी प्रश्न को कीजिएगा तो उसके ऊपर जो निर्देश दिए रहेंगे उसको जरूर पढ़ लीजिएगा ना। उसमें क्या होता है कि कभी-कभी पूरे प्रश्न नहीं करना रहता, उसमें से कुछ प्रश्नों को छोड़ना रहता है, इसलिए आपको सभी निर्देश को ध्यान से पढ़ के ही पेपर हल कीजिएगा। अगला देखिए, प्रश्नों के अंक उनके सम्मुख अंकित हैं और अंत तक करते जाइए। जो प्रश्न ना आता हो उस पर समय आपको नष्ट नहीं करना है, यानी कौन सा प्रश्न कितने नंबर का है सभी आपको स्पष्टता बताया गया है। चलिए सीधे प्रश्न को हल करते हैं। देखिए, आपका खंड अ है जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है। टोटल कितने बहुविकल्पी प्रश्न आपके हैं, टोटल बीस है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपका पहला नंबर का जो सवाल है क्या है कि परिमेय संख्या चौदह हजार पाँच सौ सत्तासी अपान बारह सौ पचास का दशमलव प्रसार निम्नलिखित किन दशमलव स्थानों के बाद समाप्त हो जाएगा। तो देखिए आपको क्या करना रहता है कि बारह सौ पचास का चौदह हज़ार पाँच सौ सत्तासी में भाग दीजिए। तो ये भाग आप दे, देंगे बोर्ड के एग्जाम में तो बहुत ज़्यादा समय नष्ट होगा, तो आपको भाग नहीं देना। आपको देखिए इसका सिंपल तरीका होता है, उसको आपको बताते हैं। यहाँ पे जो हर में अंक रहेगा उसका क्या कीजिएगा, गुणनखंड कीजिएगा। तो चलिए बारह सौ पचास का क्या करते हैं, गुणनखंड कर लेते हैं।
देखिए कितने से कटेगा, दो से दो छः के बारह, दो दूना के चार, दो पाँच दस, फिर ये तो पता ही है पाँच से कटेगा एक सौ पच्चीस बार में, फिर पाँच से कटेगा पच्चीस बार में, और फिर पाँच से कटेगा पाँच बार में, फिर पाँच से कटेगा एक बार में, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे तो दो गुणे पाँच होगा, यानी पाँच कितने बार है, एक दो तीन चार, चार बार पाँच है, यानी कि कितना घात हो जाएगा, पाँच पे चार घात। जब दो गुणे पाँच आपको मिले और इसमें देखिए दो पे या पाँच पे, इन दोनों पे जो सबसे अधिक घात रहेगा वही क्या होगा कि उसका दशमलव प्रसार उतने अंकों तक होता है। तो यहाँ पे इसका दशमलव प्रसार कितने अंक तक होगा, चार अंक तक। तो आप बिना भाग दिए भी इस सवाल को इतने सिंपल तरीका से आप लगा सकते हैं, ठीक है। भाग देने बैठेंगे तो बहुत ज़्यादा समय आपका नष्ट होगा। तो आपको क्या करना है, जो विधि बताएं इसी विधि से यदि सवाल आता है तो इस सवाल को इस विधि से लगाइएगा। तो दशमलव प्रसार कितने अंकों के बाद समाप्त हो जाएगा, तो चार अंकों के बाद समाप्त हो जाएगा। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए ये एक नंबर का आपका प्रश्न था। अगला सवाल देखिए दूसरा नंबर का कि दिया है लसा दिया है कि देखिए आपको ये सवाल बताया है कि जैसे ये पहली संख्या है ये दूसरी संख्या है, पहली और दूसरी संख्या का लसा दे दिया है कि तीन हज़ार एक सौ अड़सठ, तो मासा आपको एक सौ बत्तीस कामा दो सौ अट्ठासी का मासा ज्ञात करना है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ये भी बहुत ज़्यादा सिंपल सवाल है। अभी तक आप वीडियो प्रत्येक देखे होंगे, जितने भी वीडियो में आप पढ़ाए हैं तो प्रत्येक वीडियो देखे होंगे तो ये सवाल आप सिंपल तरीका से लगा ले रहे होंगे। देखिए क्या होता है फार्मूला, फार्मूला बार बार इसलिए बता रहे हैं जिससे आपको फार्मूला बोर्ड के एग्जाम के समय भूले ना। पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, दूसरी संख्या बराबर लसा गुणे मसा, ये होता है फार्मूला में, ठीक है। पहली संख्या 132 है तो 132 कीजिएगा, दूसरी संख्या तीन आ, कितना है दो सौ अट्ठासी, तो ये हो जाएगा दो सौ अट्ठासी बराबर। अब यहाँ पे लसा कितना दिया है तो तीन हज़ार एक सौ अड़सठ, तो यहाँ पे लिखेंगे तीन हज़ार एक सौ अड़सठ गुणे मसा, मसा कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए एक सौ बत्तीस गुणे दो सौ अट्ठासी, ये गुणा में तो पक्षांतर करेंगे तो तीन हज़ार एक सौ अड़सठ बराबर मसा, ठीक है। अब इसको कटा पिटा के आप छोटा कीजिएगा, तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे। देखिए फ्रेंड जब इसको आप कटाएंगे सिंपल करेंगे तो ये पूरी संख्या जब आपस में कटाएंगे तो कितने बार में कटेगा, तो ये कटेगा आपका। देखिए पहले इसको क्या करते हैं, दो से कटा लेते हैं। देखिए या देखिए दो छः का बारह, दो छः का बारह, छः छठ बार में, तो ये कितने बार में, दो एक एम दो, दो पाँच दस, दो आठ सोलह, दो चौको आठ। अब देखिए फिर वो इसको दो से कटा लीजिए, तो देखिए ये तैंतीस बार में कटेगा, ये सात, दो सात चौदह, दो नौ अट्ठारह, दो दूना के चार, ठीक है। अब देखिए ये ग्यारह से कटाइए, ठीक है। तो देखिए ग्यारह तिहाई तैंतीस, देखिए ग्यारह सतहत्तर, ग्यारह दूना के बाईस, ठीक है। तीन से कटेगा तीन एक एम तीन, ये कटेगा तीन दूना के छः, और तीन चौको बारह, और चौबीस से अट्ठाईस कट, देखिए चौबीस के चौबीस, ये बारह बार में कटेगा तो इसका मतलब मौसा कितना हो जाएगा आपका, मौसा हो जाएगा बारह, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आप कटा के सिंपल करके लगा लीजिएगा तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, ठीक है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, आपको ये सवाल तो बिना लगाए भी आप बता सकते हैं। यदि आपका इसका इस प्रश्न का आंसर आ रहा है तो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए कि इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा। देखिए, एक द्विघात बहुपद के अधिक से अधिक शून्यकों की संख्या होगी। यहाँ पे बस शब्द पकड़िएगा द्विघात, जब द्विघात लिखा रहेगा तो उसको शून्यकों की संख्या दो होगा, द्वि मतलब होता है दो, ठीक है। बस द्विघात कहेगा तो इसमें शून्यकों की अधिकतम से अधिकतम संख्या दो होगा, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बिना लगाए भी इस प्रश्न को आप लगा सकते थे। अगला सवाल ध्यान से देखिए, इस सवाल को लगाना पड़ेगा, इस सवाल को आपको डिटेल में बताते हैं, इस सवाल को समझते रहिए। चौथा नंबर का सवाल है कि एक भिन्न का अंश उसके हर से दो गुने से एक अधिक है। तो इस प्रकार के सवाल आपको जैसे ही मिले तो इसमें क्या करेंगे, यहाँ पे मान लेंगे, देखिए हर से कितना है, दो गुने से एक अधिक है, तो यहाँ पे हर मान लीजिएगा, हर क्या है आपका यक्स मानिएगा, तो अंश कितना हो जाएगा, अंश जो होगा, जो ये अंश है हर के दो गुने से, तो हर का दो गुना मतलब दो यक्स से कितना अधिक है, एक अधिक है, तो प्लस एक कर लीजिए, ठीक है। यदि हर में तीन जोड़ दिया जाए, हर में कितना जोड़ दिया जाए, तीन जोड़ दिया जाए, तो भिन्न का मान कितना हो जाता है, एक। तो देखिए आपका भिन्न कितना हो जाएगा, भिन्न जो होगा अंश बटा के हर होता है, यानी अंश अपान हर, अंश कितना है दो एक्स प्लस वन बटा के यक्स। अब यहाँ सवाल में कह रहा है कि यदि हर में तीन जोड़ दिया जाए तो उसका मान कितना हो जा रहा है, एक के बराबर। तो यहाँ पे दो एक्स प्लस वन अंश तो जैसे कि तैसे, हर में क्या कर रहा है तीन जोड़ने के लिए, तो हर में तीन जोड़ दीजिए यहाँ पे तीन, ये किसके बराबर हो जा रहा है, एक के बराबर। अब तिरिया गुणा कर लीजिए तो यहाँ पे हो जाएगा दो एक्स प्लस वन, देखिए एक्स प्लस तीन का एक में करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक्स प्लस तीन हो जाएगा। अक्षर को एक साइड, अंक को एक साइड कर लीजिएगा। देखिए दो एक्स, एक्स को इधर लाएंगे तो माइनस एक्स हो जाएगा, यहाँ तीन एक को माइनस एक हो जाएगा, ये घटेगा तो कितना हो जाएगा, तीन में से एक गया दो, यानी दो एक्स में से एक्स घटाएंगे एक्स बचेगा, तीन में से एक गया दो, यानी एक्स का मान कितना हुआ, दो हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे यक्स का मान दो आने का मतलब कि हर तो पता चल गया दो होगा, अंश पता कीजिए कितना होगा, तो यहाँ पे लिखिएगा अंश, अंश कितना है आपका दो एक्स प्लस वन है, तो यहाँ पे लिखिएगा दो एक्स प्लस वन, दो एक्स प्लस वन, दो गुणे एक्स के जगह पे दो रखेंगे प्लस वन कर लेंगे, इसको हल करेंगे, देखिए दो दूना के चार प्लस वन है तो दो दूना के चार एक कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। तो भिन्न कितना हो जाएगा आपका, भिन्न हो जाएगा अंश बटा के हर, तो आपको अंश कितना पता चला है, तो अंश ये है पाँच है, तो पाँच अंश कर लीजिएगा। हर में कितना आएगा, हर देखिए दो आया है तो दो कर लीजिएगा, यानी पाँच बटा के दो हो जाएगा, ठीक है। तब ऑप्शन में देखिए पाँच बटा के दो कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में देखेंगे तो ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपको इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान देना है, तब इस सवाल को आप लगाइएगा, तभी आपका आंसर सही होगा क्या, ठीक है। इस प्रकार से इस सवाल को आप तैयार कर लीजिए।
अब देखिए आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल है। इस प्रकार के सवाल कैसे आप लगाएंगे? यदि यक्स प्लस तीन वाई बराबर छः हो तो यक्स और वाई का मान पूछ रहा है, तो इस सवाल को देखिए आप कैसे लगा सकते हैं। सिंपल सा होता है, बस कुछ नहीं करना है। जब भी इस प्रकार का सवाल आपको मिले तो इस ऑप्शन से ही इस सवाल को आप लगा सकते हैं। तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आपको क्या करना है कि जीरो का मान यक्स दिया है तो इसका मतलब पहले यक्स का मान होगा फिर उसके वाई का मान। तो इसको रख के इस समीकरण में देखिएगा कि आपका छः आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। देखिए इसमें क्या करेंगे कि यक्स की जगह आप कितना रखेंगे जीरो और प्लस तीन गुणे वाई की जगह आप कितना करेंगे छः, छः बराबर छः। देखिए छः त्रि अट्ठारह बराबर छः, तो ये तो ऑप्शन गलत हो जाएगा, इसी तरह बराबर आ नहीं रहा है। इसको रख के देखिएगा यक्स की जगह आप कितना रखेंगे तीन प्लस तीन गुणे वाई की जगह पे एक रख लीजिए और बराबर कितना लाना है आपको छः लाना है। देखिए तीन प्लस तितली के, अरे तीन एक एम तीन हो जाएगा, तीन प्लस तीन छः और बराबर छः। देखिए जिस पे दोनों पक्ष आपका बराबर होगा वही वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, इसके आगे आपको करने की ज़रूरत ही नहीं है। जिस पे दोनों ऑप्शन आपका बराबर होगा यानी बायां पक्ष बराबर दायां पक्ष होगा रखने के बाद वही वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने छठा नंबर का सवाल है, इसे आप कैसे करेंगे। यदि एक बटा की यक्स स्क्वायर प्लस छः बराबर एक बटा के दस हो तो यक्स का मान आपको ज्ञात करना है। अब देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे हल कर सकते हैं, आपको कुछ करना नहीं। एक बटा के देखिए कितना, देखिए ये अपान है ना, बटा के यक्स स्क्वायर प्लस छः बराबर कितना दिया, एक बटा के दस दिया है। तिरिया गुणा कर लीजिए, दस का एक में करेंगे दस होगा, यक्स प्लस छः का एक में करेंगे तो यक्स स्क्वायर प्लस छः हो जाएगा। छः को पक्षांतर कर लीजिए तो यहाँ पे दस माइनस छः बराबर यक्स स्क्वायर, अब घटाइए तो कितना हो जाएगा चार हो जाएगा, यहाँ से यक्स स्क्वायर हो जाएगा। स्क्वायर हटाने का नियम यही है कि दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लें, तो यहाँ से चार का वर्गमूल दो होगा। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा कि वर्गमूल हमेशा प्लस माइनस में होता है, तो प्लस माइनस दिखाएंगे और यहाँ से यक्स स्क्वायर का तो यक्स बाहर हो जाएगा। तो यक्स का मान कितना आया, प्लस माइनस दो आ गया। तो चलिए ऑप्शन को देखते हैं कि प्लस माइनस दो कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में बी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे सवाल बता रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आप लगाइएगा। अगला सातवां नंबर का देखिए, यदि समीकरण तीन यक्स स्क्वायर माइनस बारह यक्स प्लस के बराबर जीरो के मूल बराबर है तो के का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस चीज़ में आप एक चीज़ को बस ध्यान देना है कि यहाँ पे दिया क्या है कि मूल बराबर है। यहाँ पे देखिए ए का मान ये है और बी का मान ये है, सी का मान ये है। मूल जब बराबर होता है तो B square minus four A C को क्या करते हैं, जीरो के बराबर दिखाते हैं। बी का मान माइनस बारह है तो माइनस बारह के स्क्वायर कर लेंगे, माइनस चार गुणे ए के जगह कितना करेंगे तीन और सी के जगह करेंगे के बराबर जीरो। बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस हो जाएगा, माइनस चार का तीन में करेंगे चार तीन बारह, के हो जाएगा बराबर जीरो। यहाँ पे एक सौ चौवालीस रहने दीजिए, बारह के को पक्षांतर कीजिए तो इधर आ गए बारह के तो प्लस में हो जाएगा, बारह को पक्षांतर करेंगे तो एक सौ चौवालीस अपान बारह हो जाएगा, यहाँ पे के हो जाएगा। देखिए बारह से कटेंगे एक सौ चौवालीस तो बारह बारह में कटेगा तो बारह बराबर के।
यानी के का मान कितना आया आपका, तो के का मान आ गया बारह, ठीक है। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, सतवां का डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए ये भी प्रश्न आपका एक नंबर का है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर जो आठवां नंबर का सवाल है, इसे आप कैसे लगाएंगे, ठीक है, बस देखते रहिए, सवाल आप सिंपल तरीका से लगाना सीख जाएंगे। चित्र में त्रिभुज एबीसी के आधार बीसी के समांतर रेखाखंड पीक्यू खींचा गया है। यदि पीक्यू अनुपात बीसी एक अनुपात तीन हो तो एपी और बीपी का अनुपात पूछ रहा है, ठीक है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बस पहले नंबर पर त्रिभुज बनाना सीख जाइए। यहाँ पे त्रिभुज बनाइएगा, कैसे त्रिभुज बनाना है, ए बी सी नाम दे देना है इसका, ए बी सी। अब यहाँ पे बी सी के समांतर पी क्यू, यानी बी सी के समांतर एक रेखा पी क्यू है, तो इसका नाम पी क्यू दे दीजिए। यहाँ पे दिया है पी क्यू अनुपात बी सी, यानी देखिए इस तरह दिया है पी क्यू अनुपात बी सी एक बटा के तीन, यानी पी क्यू का मान कितना दिया है एक, तो पी क्यू का मान एक है और बी सी का मान कितना है तीन है, ठीक है। तो यहाँ पे ए पी और पी बी का मान पूछ रहा है, तो देखिए ए पी ये है और पी बी ये है, इसका अनुपात पूछ रहा है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बी सी देने का मतलब इसमें अनुपात पूछ रहा है ना, इसमें और इसमें अनुपात, तो यहाँ पे बी सी बराबर तीन है, तो इसका मतलब ये भुजा भी आपका कितना होगा, ये पूरी भुजा आपका यहाँ से लेके यहाँ तक तीन ही होगा, और यहाँ से लेके यहाँ तक ये भुजा पूरा कितना हो जाएगा, तीन होगा, तीन होगा, ठीक है। अब देखिए ये एक देने का मतलब क्या हुआ कि एक ये है तो इसका मतलब ये भी एक होगा और ये भी एक होगा, ठीक है। इस चीज़ को बस जो समझा रहे हैं समझिए। तो आप पहले इसका पता कीजिए कि इसका कितना होगा। तो देखिए ये पूरा भुजा यहाँ से लेके यहाँ तक तीन के अनुपात में एक है, तो देखिए तीन में से एक घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। और आपसे अनुपात किसका पूछ रहा है, ए पी और पी बी का, तो देखिए A P upon P B, A P का मान पता चला एक और पी बी का मान ये मान कितना पता चला दो, तो कितना हो जाएगा एक अनुपात दो हो जाएगा। इस प्रश्न को थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो एक अनुपात दो देखिए तो आपका ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए आपका सवाल जो है नौ नंबर का, इसके ऑप्शन को अभी दिखाते हैं, पहले सवाल को देख लेते हैं। यदि एक रेखा किसी त्रिभुज के दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करे तो तीसरी भुजा के क्या होगा, तो देखिए यही वाला त्रिभुज है कि एक भू क्या दो भुजाओं के एक ही अनुपात में विभाजित कर रहा है तो तीसरी भुजा के क्या होगा, समांतर होगा, ठीक है। तो इसमें तो ज़्यादा सोचने की बात ही नहीं है, तो क्या होगा, तीसरी भुजा के समांतर होगा। चलिए इसके ऑप्शन को देखते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन देखिए आप, तो पहला ऑप्शन ये है कि लंबवत, दूसरा समांतर, ए और बी दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो आप क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस सवाल को ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं इस सवाल में ना, आपको पता है त्रिभुज बना के उस तरह आप इस सवाल को लगा सकते हैं।
अगला दसवां नंबर का सवाल देखिए कि बिंदु माइनस दो कामा छः तथा माइनस दो कामा दस को मिलाने वाले रेखाखंड के मध्य बिंदु का निर्देशांक पूछ रहा है कि मध्य बिंदु का निर्देशांक क्या होगा। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है, सिंपल सा सवाल होता है, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की इस सवाल में ज़रूरत भी नहीं है आपको। जब मध्य बिंदु का निर्देशांक पूछे तो देखिए ये क्रम से यक्स वन मान लीजिएगा, ये वाई वन, ये एक्स टू होगा, ये वाई टू होगा, ठीक है। यहाँ पे मध्य बिंदु, मध्य बिंदु, मध्य बिंदु का निर्देशांक, ठीक है, यहाँ पे निर्देशांक लिख, क्या लिखना है आपको, निर्देशांक लिखना है। और ये होता है यक्स कामा वाई बराबर, देखिए फार्मूला होता है x one plus x two बटा के दो comma y one plus y two बटा के दो, और कोष्टक बंद कर लीजिएगा। यहाँ पे बस मान रख लीजिए, यक्स वन का मान कितना मान है माइनस दो, प्लस एक्स टू का मान कितना है तो माइनस दो है, तो यहाँ पे क्या करेंगे ये भी आपका माइनस हो जाएगा अपान दो कामा वाई वन का मान कितना है छः है प्लस वाई टू का मान कितना है दस है, तो दस कर लीजिए और बटा के दो कर लीजिए और इसी को हल करके बस अपना आंसर ज्ञात कर लीजिए। देखिए क्या होगा, जब माइनस माइनस रहता है जोड़ते हैं तो माइनस दो दो चार हो जाएगा बटा के दो, ये कितना सोलह बटा के दो, अब दो का भाग दे दीजिए, देखिए दो से कटेगा दो बार में तो माइनस दो, दो आठ है सोलह, तो ये कितना हो जाएगा, तो ये ऑप्शन कौन सा सही होगा, माइनस दो कामा आठ। ऑप्शन देखिए माइनस दो कामा आठ कहाँ पे दिया है, तो ये सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो इन सवालों को जैसे बता रहे हैं इस तरह आप बोर्ड के एग्जाम में बहुविकल्पी प्रश्नों को लगाइएगा, जिससे आपका समय भी बचेगा। ग्यारह के बिंदु तीन कामा चार की वाई अक्ष से दूरी होगी, तो वाई अक्ष से जब भी दूरी पूछता है तो देखिए ये यक्स का मान होता है, ये वाई का। वाई अक्ष से दूरी पूछेगा तो हमेशा किसका मान बताना है, यक्स वाले को बताना है, तो यक्स का मान कितना है यहाँ पे तीन है, यहाँ इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। इसके साथ आप यक्स अक्ष से पूछें तो वहाँ पे हमेशा वाई का मान बताइएगा, इस चीज़ को भी, इस कंसेप्ट को भी सीखे रहिएगा। यक्स अक्ष से पूछता है तो वाई का मान, और वाई अक्ष से पूछता है तो हमेशा यक्स का मान बताते हैं। अगला सवाल देखिए बारह नंबर का क्या है, यदि सेक थीटा बराबर दो तो, तो का मान होगा। आप सेक थीटा का मान यहाँ पे दे चुका है और सेक थीटा का मान दिया है, इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। यहाँ पे दिया है सेक थीटा बराबर दो, तो अब आपको एक चीज़ बस बताना है, तो सेक थीटा जो होता है किस रूप में, किस अंश के मान का रूप दो होता है, तो आप सभी को याद होना चाहिए, तभी आप बता सकते हैं। सेक थीटा बराबर होता है सेक साठ अंश का मान कितना होता है, दो होता है, तो सेक से सेक आपका हट जाएगा, थीटा बराबर कितना हो जाएगा साठ अंश। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही हो, बी कर है, थीटा बराबर साठ अंश आया है तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही होगा। अगला देखिए तेरह नंबर का सवाल, यदि कास थीटा बराबर साइन थीटा तो थीटा बराबर होगा। तो इस प्रकार के सवाल आपको बार बार बताएं कि जब दोनों को जैसे दो त्रिकोणमितीय अनुपात दिया रहे वो आपस में बराबर दिया रहे तो कब बराबर होता है? तो हमेशा 45 अंश के कोण के मान पर ही बराबर होता है। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए चौदह नंबर का सवाल कैसे आप लगाएंगे इस सवाल को। यदि तीन काट ए बराबर चार है तो सेक ए का मान आपको बताना है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ये भी आपको लगाने का तरीका बार बार बताएं इस सवाल को, ठीक है। सिंपल सा बताएं कैसे लगाएंगे। तीन काट ए बराबर चार है तो यहाँ पे काट ए बराबर कितना हो जाएगा, चार बटा के तीन हो जाएगा। काट ए का पहले फार्मूला लिखिए, क्या हो जाएगा, लंब बटा के नहीं आधार बटा के लंब होगा ना, टेन का उल्टा होता है, आधार बटा के लंब। कितना दिया है, चार बटा के तीन, तो चार बटा के तीन, इसका मतलब आधार हुआ चार और लंब हुआ तीन। तो इस कंडीशन में हमेशा आपको पाइथागोरस प्रमेय लगाने की जरूरत नहीं है। जब लंब और आधार तीन चार दिया हो तो हमेशा कर्ण कितना होता है, पाँच ही होता है। इस चीज़ को बस याद रखिए। अब यहाँ से सेक ए पूछा है तो देखिए सेक ए बराबर क्या हो जाएगा आपका, बस फार्मूला पता होना चाहिए। तो क्या हो जाएगा, कर्ण बटा के आधार होता है इसका फार्मूला, कर्ण बटा के आधार। यहाँ पे कर्ण कितना है आपका, तो कर्ण आपका देखेंगे तो पाँच है और आधार कितना है चार हो तो चार, तो आंसर कितना हो जाएगा पाँच बटा के चार हो जाएगा, ठीक। ऑप्शन देख लीजिए पाँच बटा के चार, तो बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपके सामने पंद्रह नंबर का सवाल है। अब इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्तखंड जिसका कोण दिया, कोण देने का मतलब थीटा का मान दे चुका है साठ अंश है, का क्षेत्रफल यहाँ पे आपको बताना है। देखिए यहाँ पे क्षेत्रफल पूछने का मतलब इसका पहले फार्मूला आपको पता होना चाहिए कि वृत्तखंड का क्षेत्रफल या जब त्रिज्या दिया रहे तो इसका मतलब होता है त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल बराबर फार्मूला आपका होगा। ये फार्मूला कई बार बता चुके हैं अब तक आप लोगों को। थीटा बटा कितना होता है तीन सौ साठ गुणे पाई आर स्क्वायर होता है। थीटा का मान देखिए यहाँ पे साठ अंश है तो साठ अंश रखेंगे बटा के तीन सौ साठ गुणे पाई का मान बाईस बटा के सात, आर के जगह पे छः है तो छः का स्क्वायर कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि जीरो से जीरो आपका कट जाएगा और छः के एम छः, छः छः के छत्तीस, यानी एक बटा के छः गुणे बाईस बटा के सात गुणे छः का स्क्वायर करें कितना होगा, छः छः के छत्तीस हो जाएगा। देखिए छः एक एम छः और छः छः के छत्तीस, अब गुणा कर लीजिए। देखिए छः छः का बाईस में छः दूना के बारह, छः दूना के बारह एक तेरह बटा के सात, यहाँ पे सेंटीमीटर होगा तो सेंटीमीटर का स्क्वायर, क्षेत्रफल हमेशा सेंटीमीटर का स्क्वायर होता है और यही इसका क्या हो जाएगा सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। तो एक सौ बत्तीस बटा के सात, देखिए यहाँ पे ऑप्शन को लगाते समय ध्यान दीजिएगा कि एक सौ बत्तीस बटा के सात सेंटीमीटर है, तो ये ऑप्शन मत लगा दीजिएगा, इसलिए कि क्षेत्रफल हमेशा सेंटीमीटर के स्क्वायर होता है, तो इसका मतलब ये है ना सेंटीमीटर के स्क्वायर। दोनों ऑप्शन को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे ये वाला सही जवाब होगा, तो बी वाला ऑप्शन करेक्ट लगाइएगा, इसको मत लगाइएगा। यहाँ पे क्षेत्रफल पूछा है तो क्षेत्रफल का मात्रक हमेशा स्क्वायर में होता है, वर्ग में होता है, ठीक है। तो एक चीज़ को ध्यान दीजिएगा यहाँ पे।
अगला देखिए सोलह नंबर का सवाल आप कैसे लगाएंगे, तो सोलह नंबर के सवाल में आप ध्यान दीजिएगा कि समांतर श्रेणी चार दस सोलह बाईस यहाँ डॉट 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 का सर्वांतर होगा। तो सर्वांतर को हमेशा डी से दिखाते हैं। और सर्वांतर होता क्या है कि आपको जो दो नज़दीक के पद होते हैं अगले पद में से पिछला पद घटा देंगे, तो दस में से चार घटाएंगे कितना होगा, छः होगा। तो इसका मतलब इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सर्वांतर छः होगा। तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन सही होगा। अब किसी को दो नज़दीक वाले पद को घटा दीजिएगा, चाहे बीच में चाहे लास्ट, बस क्रम से होना चाहिए। बस एक चीज़ ध्यान देना, क्रम से होना चाहिए। जैसे जैसे अगले पद में सोलह में से भी आप दस घटाएंगे तब भी छः होगा, या अगला पद बाईस में से घटाएंगे तब भी छः, यानी सर्वांतर जो होता है सबका आपस में बराबर होता है। एक चीज़ बस यही ध्यान देना आपको। देखिए अगला नंबर का जो सवाल है कि किसी वृत्त के परिगत समांतर चतुर्भुज होता है। देखिए कोई भी वृत्त है और वृत्त के अंतर्गत चतुर्भुज दिया है तो उस चतुर्भुज को हम क्या कहते हैं, चक्रीय चतुर्भुज कहते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला देखिए अट्ठारह नंबर का सवाल क्या है आपका कि बैडमिंटन खेलने के लिए प्रयुक्त की जाने वाली एक शटल कॉक का आकार निम्न संयोजन का होता है। तो जो यहाँ पे शटल कॉक होता है इसका संयोजन कैसा होता है, तो देखिए ऑप्शन को ध्यान से जब पढ़ेंगे तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते हैं। पहला ऑप्शन है कि एक बेलन और एक गोला होगा। तो देखिए यहीं पे आपको बता देते हैं कि ये जो होता है आपका सुराही का होता है। किसका होता है, सुराही का संयोजन होता है। तो एक बेलन और एक गोला जहाँ पे नजर आए तो वहाँ पे ये सुराही का संयोजन होता है। अगले ऑप्शनों को देखते हैं, ठीक है। देखिए आपका अगला नंबर का जो ऑप्शन है कि एक बेलन और एक अर्धगोला होगा, ये भी नहीं होता है। एक शंकु एक गोला होता है, ये भी नहीं होता है। एक शंकु के छिन्नक और एक अर्धगोले के आकार का होता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा कि एक जो शटल कॉक होता है, क्या होता है, शटल कॉक, इसको याद रखिएगा ना कि जो शटल कॉक होता है, ठीक है, इसका जो संयोजन होता है उसमें एक छिन्नक होता है और क्या होता है, एक अर्धगोला होता है शटल कॉक में। और सुराही का तो आप सभी को पता है कि एक बेलन होगा एक गोला होगा, ठीक है। इस प्रश्न को आप जरूर क्लियर कर लीजिए अपना। उन्नीस नंबर का सवाल देखिए कि एक बारंबारता बंटन के लिए जैसे यहाँ पे माध्य, माध्यिका और बहुलक के बीच में संबंध होता है, तो ऑप्शन को ध्यान से पढ़ के इसका जवाब दीजिएगा। तो यहाँ पे दिया बहुलक गुणे तीन गुणे माध्य, ये नहीं होता है, तीन गुणे माध्य नहीं, तीन गुणे माध्यिका होता है। बहुलक बराबर दो गुणे माध्य, ये भी ऑप्शन नहीं होगा। बहुलक बराबर तीन गुणे माध्य माने दो गुणे माध्यिका, देखिए तीन, तीन गुणे माध्यिका माइनस दो गुणे माध्य, ये वाला इसका क्या होगा, सही जवाब होगा, ठीक है। तो ये एकदम समझ लीजिए फार्मूला, इसको डायरेक्ट आप फार्मूला को याद रखिए, बहुलक बराबर तीन गुणे माध्यिका माने दो गुणे माध्य होता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए बीस नंबर का सवाल है, यहाँ पे सवाल को पढ़िएगा। यदि यहाँ पे alpha comma alpha plus two, alpha plus four, alpha plus six और अल्फा प्लस एट का समांतर माध्य दिया है ग्यारह है, तो यहाँ पे अल्फा का मान ज्ञात करना है। देखिए इसको अल्फा समझिएगा या ए समझिए, आपको कहने का मतलब है कि यहाँ पे जो ये अक्षर है इसी का मान ज्ञात करना है, ठीक है।
देखिए यहाँ पे समांतर जब माध्य है तो पहले इसमें देखिए आपका क्या क्या दिया है। ये समांतर माध्य है ना, तो यहाँ पे देखिए कितने पद है, एक दो तीन चार पाँच पद है, यानी सभी। देखिए पहले नंबर समांतर माध्य का फार्मूला देख लीजिए, ठीक है। समांतर माध्य बराबर होता है कि सभी पदों का योग, जैसे एक श्रेणी क्रम में देगा, मतलब इस क्रम में दे तो इस तरह यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे कि सभी पदों का योग, सभी पदों का योग अपान पदों की संख्या, पदों की संख्या, ठीक है। सभी पदों का योग मतलब जितना भी पद दिया है सबको जोड़ लीजिए। देखिए ए प्लस, चलिए यहाँ पे alpha plus alpha plus two plus alpha plus four alpha plus six, ठीक है, alpha plus eight, alpha plus eight कर लीजिए अपान पदों की संख्या के लीजिए कितना है, देखिए एक है, ये एक पद होता है ना, एक दो तीन चार पाँच, टोटल पाँच है, तो यहाँ पे पाँच कर लीजिए। और यहाँ पे समांतर माध्य दिया कितना है, तो ग्यारह है, तो यहाँ पे आप ग्यारह लिख लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए पाँच का ग्यारह मतलब तिरिया गुणा करेंगे, पाँच के ग्यारह में करेंगे तो ग्यारह पाँच पचपन हो जाएगा आपका। यहाँ पे ए अल्फा अल्फा का जोड़ लीजिए, तो देखिए एक दो तीन चार पाँच, पाँच अल्फा, तो पाँच अल्फा कर लीजिएगा प्लस, अब अंक को जोड़ लीजिए, देखिए दो और चार दो छः, छः छः बारह, बारह आठ बीस, ये बीस हो जाएगा। अब क्या करेंगे, यहाँ बीस को पक्षांतर कीजिएगा तो पचपन माइनस यहाँ पे बीस कर लीजिएगा, यहाँ पे हो जाएगा पाँच अल्फा, ठीक है। अब घटा लीजिएगा, पाँच होगा, पाँच में दो गया तीन हो जाएगा, ये पाँच अल्फा हो जाएगा, ठीक है। पाँच को पक्षांतर कीजिएगा पैंतीस बटा के पाँच हो जाएगा, यहाँ पे अल्फा हो जाएगा। पाँच से कटाई पाँच के पाँच, पाँच से तो पैंतीस यानी सात, ये अल्फा का मान कितना आया आपका सात, और यही मान आपसे पूछ रहा है अल्फा का, तो यहाँ पे इसका सही जवाब क्या हो जाए, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो जितने भी प्रश्न आपको पता है इस तरह आप इन प्रश्नों को आप जरूर हल कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे खंड ब स्टार्ट होता है, जहाँ से आपको 50 अंक का वर्णनात्मक प्रश्न रहेगा। यहाँ पे जितने भी प्रश्न बता रहे हैं इन सभी प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। ये सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहला देखिए कि सभी खंड आपको करना अनिवार्य है। यहाँ पे क वाला प्रश्न है कि बिंदु ए के निर्देशांक ज्ञात कीजिए जहाँ ए बी एक वृत्त का व्यास है जिसका केंद्र दो कामा माइनस तीन तथा बी के निर्देशांक एक कामा चार। ये प्रश्न आपको सुबह वाले क्लास में कराए थे, तो इस सवाल को आप कर लीजिएगा। अगला देखिए कि गुणनखंड विधि से समीकरण तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो कड़ी में छः एक्स प्लस दो बराबर जीरो के मूल ज्ञात कीजिए। गुणनखंड विधि से आपको सभी सवाल कर, हल करना बताएं, लेकिन यहाँ पर करड़ी वाला सवाल नहीं बताएं। तो चलिए यहाँ पे आपको गुणनखंड करके करड़ी वाले सवाल को बता देते हैं कि इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है कि तीन एक्स स्क्वायर माइनस दो करड़ी में छः एक्स प्लस दो है और बराबर जीरो। देखिए इसको कैसे हल करेंगे, देखिए दो का तीन में करेंगे दो तीन छः, यहाँ पे दो ऐसी संख्या सोचना है कि जिसका गुणा करें तो कितना है छः, और जोड़ने घटाने पे कितना आना चाहिए, जोड़ने घटा घटाने पे बाद भी दो कड़ी में छः था। पहले नंबर तो यहाँ पे कड़ी छः होगा, यहाँ पे कड़ी छः होगा, ठीक है। देखिए कड़ी छः कड़ी छः का गुणा करेंगे तो कड़ी हर जगह तो छः आ जाएगा, और कड़ी छः और कड़ी छः आपस में जोड़ेंगे तो दो कड़ी में छः हो जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या करेंगे कि तीन यक्स स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या लिखेंगे, करड़ी में छः और प्लस करड़ी में छः। देखिए जोड़ के देख लीजिए, इसलिए कि आपको जब जोड़ना रहता है तो बाहर इस तरह एक एक छिपा रहता है, तो एक एक दो हो जाएगा, दो कड़ी में छः हो जाएगा, यक्स प्लस दो बराबर जीरो हो जाएगा। यहाँ पे होगा तीन यक्स स्क्वायर माइनस कड़ी छः का यक्स में करेंगे तो यक्स कड़ी में छः हो जाएगा। जब कोष्टक के बाहर माइनस का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह बदल दीजिएगा, ये प्लस है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। यक्स का करेंगे तो यक्स करड़ी में छः प्लस दो बराबर जीरो। अब देखिए गुणनखंड करना है तो देखिए इधर से जब गुणनखंड करेंगे तो आपको कॉमन सही से नहीं मिलेगा, तो आप क्या कीजिए कि यहाँ से कॉमन ले लीजिएगा। जब यहाँ से कॉमन लेंगे तो देखिए माइनस है तो माइनस रहेगा, इन दोनों में कुछ नहीं कॉमन है, तो आपको देखिए कि यहाँ पे भी कुछ नहीं कॉमन है। देखिए यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आपको एक स्टेप और करना पड़ेगा समझने के लिए। तीन यक्स स्क्वायर माइनस यक्स करड़ी में छः, इसको आप इस तरह भी लिख सकते हैं, दो गुणे तीन, दो गुणे तीन लिख सकते हैं, माइनस है तो माइनस यक्स, इसी तरह इस छः को भी लिखिएगा कितना, दो गुणे तीन प्लस दो बराबर जीरो, समझने के लिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ से कितना कॉमन लेंगे तो यहाँ पे तीन है, जबकि यहाँ पे करड़ी में दो गुणे तीन है, तो इसका मतलब करड़ी में तीन यहाँ पे कॉमन है और यक्स कॉमन है, तो यहाँ से लीजिएगा यक्स करड़ी में तीन कॉमन ले लीजिएगा, यहाँ पे कितना बचेगा, सिर्फ करड़ी में तीन एक्स बचेगा। देखिए इसका गुणा जब करेंगे तो तीन आ जाएगा, माइनस यहाँ से आप यक्स कॉमन ले चुके हैं, तीन कॉमन ले चुके हैं, तो सिर्फ दो बचेगा, तो करड़ी में दो बचेगा माइनस, ठीक है। अब देखिए यहाँ से कॉमन देखना है तो यहाँ से भी आपको क्या कॉमन लेना पड़ेगा कि देखिए आपको कड़ी दो कॉमन लेना पड़ेगा, तो कड़ी दो कॉमन लीजिएगा तो यक्स करड़ी में तीन हो जाएगा और माइनस कॉमन बाहर है तो अंदर का चिन्ह बदल देंगे, यहाँ पे दो करड़ी में दो कर लीजिएगा बराबर जीरो, ठीक है। अब देखिए दो यहाँ पे ये है और यहाँ पे ये, तो दोनों में से आपका कॉमन क्या है कि यक्स करड़ी में तीन माइनस करड़ी में दो कॉमन है दोनों में, और बचेगा कितना, यक्स करड़ी में तीन बचेगा और माइनस करड़ी में दो और बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये दो नहीं रहेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या करना है आपको कि यक्स करड़ी में तीन माइनस करड़ी में दो को बराबर जीरो दिखाइएगा, तो यक्स करड़ी में तीन पक्षांतर करेंगे तो ये इधर आके करड़ी में दो हो जाएगा, यक्स बराबर कितना हो जाएगा, करड़ी में दो बटा के करड़ी में तीन होगा। एक तो ये आंसर आएगा आपका, ठीक है। अगला क्या होगा कि यक्स करड़ी में तीन माइनस करड़ी में दो बराबर जीरो, ठीक है। तो यहाँ से कितना कॉमन लेंगे आप, तो यहाँ से कॉमन ले लीजिएगा कि यक्स करड़ी में तीन कॉमन नहीं लेना, पक्षांतर करना है, पक्षांतर कर करड़ी दो, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा, करड़ी में दो अपन करड़ी में तीन हो जाएगा। तो यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो करड़ी वाले सवाल को थोड़ा सा ध्यान से आप लगाइएगा, तो इस प्रकार से सवाल को आप लगा सकते हैं।
अब देखिए अगला नंबर जो ग वाला सवाल है, इस प्रकार के सवाल को भी बताए हैं कि डी ई समांतर बी सी यदि ए डी बराबर एक्स और डी बी बराबर एक्स माइनस दो, ए ई बराबर एक्स प्लस टू, तो ई सी बराबर एक्स माइनस वन, तो एक्स का मान ज्ञात करना है। यहाँ पे देखिए ए बी सी इस तरह कर लीजिएगा और यहाँ पे डी ई खींच लीजिएगा इस तरह डी ई, और यहाँ पे सभी मानों को रख के थेल्स प्रमेय के अनुसार भुजाओं का अनुपात ज्ञात के करके इस सवाल को आप जरूर हल कर लीजिएगा, ठीक है। जितने इंपॉर्टेंट सवाल है आप सभी को दिखा देते हैं। अगला सवाल आप देख सकते हैं कि एक घड़ी के मिनट की सुई जिसकी लंबाई चौदह सेंटीमीटर, इस सुई द्वारा पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दो नंबर का ये सवाल अभी सुबह वाले क्लास में कराए हैं। अगला सवाल की जांच कीजिए कि क्या यक्स माइनस तीन और टू यक्स प्लस वन बराबर यक्स कोष्ठ में यक्स प्लस पाँच द्विघात समीकरण है या नहीं है, इसके बारे में आपको बताना है। तो आप दोनों पक्षों को गुणा करके देखिएगा कि दो घात मैक्सिमम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगला देखिए, यक्स और वाई में एक ऐसा संबंध ज्ञात कीजिए यदि बिंदु यक्स कामा वाई और एक कामा दो और सात कामा जीरो संरेख है। तो संरेख वाला फार्मूला आप लोगों को बार बार बताए हैं, एक बार और संरेख का फार्मूला बता देते हैं, इसको आप याद रख लीजिए। क्या होता है संरेख का कि यक्स वन कोष्ठ में y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two और बराबर क्या रखिएगा जीरो। ये संरेख का फार्मूला होता है, इसी फार्मूला में बिंदु को रख लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का जो है, निम्नलिखित में से किन्हीं पांच खंडों को हल कीजिए। तो यहाँ पे छह प्रश्न पूछा रहेगा, छह में से आपको पांच करना है। देखिए ये क वाला प्रश्न है, अभी सुबह वाले क्लास में कराए हैं, नहीं किए हैं तो जाके देख लीजिए या इस सवाल को जरूर आप कर लीजिएगा, ठीक है। कि सिद्ध कीजिए कि वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखाओं की लंबाई समान होती है। इसका मतलब जैसे ये एक वृत्त होता है और यहाँ पे बाह्य बिंदु एक लिया जाता है, ये स्पर्श रेखाएं जो खींचा जाता है ना, ये मान लीजिए पी है, यहाँ पे केंद्र है, तो ये इस प्रकार से बनता है चित्र। तो इसको आप जरूर हल कर लीजिएगा इस सवाल को, ठीक है। सिद्ध करने वाला सवाल है, आपको ये सवाल कराए भी हैं। अगला देखिए, यदि द्विघात बहुपद के शून्यकों में से एक शून्यक माइनस तीन है तो दूसरे शून्य का मान क्या होगा, चार नंबर का प्रश्न है। अगला देखिए कि लंबाई छः मीटर वाले एक ऊर्ध्वाधर स्तंभ की भूमि पर छाया की लंबाई चार मीटर है, जबकि उसी समय एक मीनार की छाया की लंबाई अट्ठाईस मीटर है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। टोटल चार नंबर का प्रश्न है, तो इस प्रश्न को भी साथ में आप तैयार कर लीजिएगा। आपको ऊंचाई दूरी से संबंधित सवाल कई कराए हैं, आप देखे होंगे वीडियो को, तो इस सवाल को भी कर सकते हैं। अगला देखिए कि एक थैले में तीन लाल पांच काली गेंद है, इसमें से एक गेंद यादृच्छिकता निकाली जाती है, तो इसकी प्राथमिकता क्या होगी कि गेंद लाल है। इस प्रकार के सवाल को भी कराए हैं, लाल नहीं है ये भी सवाल आपको कराए हैं। यदि आंसर जानना चाहते हैं तो लाल गेंद होने की प्राथमिकता तीन बटा के आठ आंसर होगा और इसका कितना हो जाएगा पाँच बटा के आठ होगा, ठीक है। तो ये आंसर है, लेकिन आपको पूरा डिटेल में इस सवाल को लगा के बताए हैं, ठीक है। जाके आप जरूर इन सवालों को एक बार देख लीजिए और यदि नहीं दे ठीक है, सभी सवाल को आप जरूर देख लीजिएगा। देखिए अगला है कि श्रेणी सात कामा तेरह कामा उन्नीस डॉट डॉट दो सौ पाँच में कितने पद होंगे। देखिए आपका प्रथम पद ये हो जाएगा और अंतिम पद ये हो जाएगा। तो ठीक है, ये फार्मूला जो लगेगा आपको फार्मूला बता देते हैं। इस सवाल पे आप जरूर इस सवाल को प्रैक्टिस कर लीजिए कि जब आपको अंतिम पद पता रहे तो यल बराबर क्या होता है, A plus N minus one into D. तो यहाँ पे सब निकाल लीजिएगा, डी का मान तो आप निकाल लेंगे कि तेरह में से सात घटा के डी का मान निकल जाएगा और यहाँ पे रख के एन का मान आप ज्ञात कर सकते हैं कितने पद हैं, मतलब एन का मान ज्ञात करना आप आसानी से इस फार्मूला पे लगा लीजिएगा। ठीक है, अगला देखिए आपका यदि कोसेक ए बराबर दो, one upon tan A plus sine A upon one plus cos A का मान ज्ञात कीजिए, टोटल चार नंबर का। त्रिकोणमिति के मैक्सिमम सवाल आपको कराए हैं, इस सवाल को आप जरूर कर लीजिए। ठीक है, अगला है कि समीकरण यक्स माइनस दो प्लस वन बराबर जीरो, तीन यक्स प्लस वाई माइनस बारह बराबर जीरो का ग्राफ खींचना है। यक्स अक्ष और इन रेखाओं में बने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए और त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए। टोटल छः नंबर का है। तो ये प्रश्न आप जरूर तैयार कर लीजिए। ठीक है, जितने प्रश्न बता रहे हैं बार बार इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। देखिए यहाँ पे अथवा में दिया है कि एक रेलगाड़ी एक समान चाल से 360 किलोमीटर की दूरी तय करती है। यदि यह चाल 5 किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती है तो वह उसी एक घंटा कम समय लेती है। रेलगाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए। रेलगाड़ी के चाल वाला संबंधित सवाल जो कराए हैं आप जरूर प्रैक्टिस कर लीजिए। अगला प्रश्न जो आपका है कि एक सीधा राजमार्ग एक मीनार के पाद तक जाता है। मीनार के शिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को 30 अंश के अवनमन कोण पर देखता है जो मीनार के पाद की ओर एक समान चाल से जाता है। छः सेकेंड बाद कार का अवनमन कोण 60 अंश हो जा हो गया। इस बिंदु से मीनार के पाद तक पहुंचने में कार द्वारा लिया गया समय ज्ञात कीजिए। तो इस सवाल को भी आपको जरूर एक बार प्रैक्टिस कर लेना है। ठीक है, अथवा देखिए कि इस प्रकार के सवाल को आप जरूर हंड्रेड परसेंटेज कर लीजिए कि आपके सवाल में जरूर ऐसा सवाल देखने के लिए मिलेगा। यदि किसी समांतर श्रेणी के प्रथम सात पदों का योग उनचास तथा प्रथम सत्रह पदों का योग दो सौ उन्यासी है, दो सौ नवासी है, तो इसके प्रथम यन पदों का योग ज्ञात कीजिए। इस प्रकार के सवाल को आप जरूर लगा लीजिएगा। ठीक है, देखिए अगला सवाल देख लीजिए आप लोग, इस सवाल को भी तैयार कर लीजिएगा कि बिंदु माइनस तीन कामा दस और छः कामा माइनस आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु माइनस एक कामा छः किस अनुपात में विभाजित करता है। अथवा में दिया है कि सिद्ध करने वाला सवाल भी, इस सवाल को भी आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। One minus sine theta upon one minus sine theta बराबर sec theta minus tan theta का होल स्क्वायर। देखिए आप सवाल में थोड़ा संशोधन कर लीजिएगा, यहाँ पे प्लस होना चाहिए तभी आपका ये आंसर आ सकता है। ठीक है, तो आप इन सवालों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। जितने भी सवाल बताएं ये तो सवाल इंपॉर्टेंट है, इस सवाल को भी जरूर तैयार कर लीजिएगा, ये सवाल भी आप तैयार कर लीजिएगा। ठीक है, तो देखिए जितना भी एक प्रकार का वायरल पेपर था आप सभी को बताएं हैं, तो इस पेपर को आप ज़रूर तैयार करके चले जाइए। और इसके पहले जो आपको मैराथन क्लास दिए हैं उन मैराथन क्लास के वीडियो को आप ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। उसमें से मैक्सिमम सवाल आपके 27 फरवरी के पेपर में ज़रूर मिलेगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।